नमस्कार दोस्तों, मैं राजन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotishmantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप मुझसे और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे दी गई सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए तथा साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जैसे ही नया वर्ष आने वाला होता है, हम सभी लोग उत्सुक रहते हैं हमारे नए साल में हमारे साथ क्या होने वाला है, यानी हम जानना चाहते हैं कि हमारी राशि में इस साल क्या पॉजिटिव है और क्या नेगेटिव है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम आपको पूरी 12 राशियों के बारे में बताएंगे कि आ-, आने वाला जो साल है यानी कि 2019 जो है वो आपकी राशि के अनुसार किस प्रकार का होगा, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा या भगवान न करे नुकसानदायक हो, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा या नहीं होगा। आज हम जिस राशि की बात करने वाले हैं वो है सिंह राशि। हम जो आपको राशिफल बताने वाले हैं उसके 6 निम्न बिंदु होंगे। पहले हम बात करेंगे आपके स्वास्थ्य की कि जो आने वाला साल है वो आपके स्वास्थ्य के हिसाब से किस प्रकार का रहेगा। फिर हम बात करेंगे धन और संपत्ति की कि आप आने वाले साल में वेल्दी होंगे नहीं होंगे, इस प्रकार इस बात पे हम चर्चा करेंगे। फिर हम जानेंगे आपकी शिक्षा और करियर के बारे में कि आने वाला साल अगर आप स्टूडेंट हैं या आप आपने पढ़ाई कर ली है, आप कोई जॉब ढूंढ रहे हैं तो स-, आपका करियर कैसा होगा, शिक्षा आपकी कैसी होगी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे आपके व्यवसाय और नौकरी के ऊपर। आप एक, अ, नौकरी कर रहे हैं, आज आपका कोई व्यवसाय है वो चलेगा कि नहीं चलेगा, चलेगा तो कितना चलेगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे प्रेम की, क्या आपके घर में या आपके दोस्तों में या आप, आपके किसी के साथ, आपके पार्टनर के साथ आपका प्रेम भाव रहेगा नहीं रहेगा, इसके ऊपर बात करेंगे। और मान लीजिए ये सभी चीज़ें आपके अनुकूल नहीं है तो ऐसे कौन से उपाय किए जाए जिससे कि आपके जो सारी स्थिति है वो आपके अनुकूल बन जाए, तो इसके, इसके लिए हम कुछ उपाय जानेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं हम स्वास्थ्य की। तो इस वर्ष सिंह राशि वालों का स्वास्थ्य ठीक ही रहेगा। इस वर्ष आप पेट का विशेष ध्यान रखें क्योंकि पेट संबंधी समस्या होने की संभावना है। वर्ष के आरंभ में मंगल आपकी राशि से अष्टम भाव में है, जो कि आपको अग्नि से सावधान रहने के संकेत देते हैं। अगस्त में गुरु मार्गी होने पर आपको राहत मिलेगी। माता का स्वास्थ्य भी बेहतर होगा। कुल मिलाकर अप्रैल, मई, जून और जुलाई महीनों में थोड़ा संभल कर रहे। अब बात करते हैं हम धन संपत्ति की। तो सिंह राशि वालों को इस वर्ष स्थायी संपत्ति की प्राप्ति अवश्य होगी। आपकी राशि से धन भाव के स्वामी बुध है, जिसके कारण अचानक धन लाभ के योग बन सकते हैं। 7 मार्च के बाद समय और भी अच्छा होगा। 18 सितंबर से शनि के मार्गी होते ही आपके जीवन की सभी परेशानियां समाप्त हो जाएगी। कुल मिलाकर ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा है। इस वर्ष आपको पैतृक संपत्ति भी मिल सकती है। हम बात करते हैं शिक्षा और करियर की।
सिंह राशि वालों को इस वर्ष शिक्षा के क्षेत्र में सम्मानजनक सफलता मिलेगी। 11 अगस्त को बृहस्पति के मार्गी होने से करियर के मामले में आप जिन परेशानियों का सामना कर रहे थे उनसे निजात मिल सकती है। 18 सितंबर को शनि के मार्गी होने के बाद आपकी लाइफ में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं दिखाई देगी। बात करते हैं व्यवसाय और नौकरी की। तो सिंह राशि वालों को इस वर्ष व्यवसाय के क्षेत्र में बहुत अच्छी सफलता मिलने के आसार हैं। इस वर्ष आपको स्त्री पक्ष से सतर्क रहने की आवश्यकता है। आपको चाहिए कि आप इस वर्ष किसी भी स्त्री को अपने व्यवसाय में साझेदार न बनाएं। 30 मार्च को बृहस्पति के राशि परिवर्तन से आप नाम व शोहरत कमा सकते हैं। 11 अगस्त के बाद आपको अपनी मेहनत का परिणाम मिलेगा। इस समय आपको पदोन्नति भी मिल सकती है। अब बात करते हैं हम प्रेम की। तो सिंह राशि वालों को इस वर्ष प्रेम के क्षेत्र में कुछ खास सफलता दिखाई नहीं दे रही है। हो सकता है इस वर्ष आपका फोकस रोमांटिक लाइफ पर कम ही हो। मार्च के बाद स्थिति और भी खराब होगी। इस समय आप अपने पर्सनल रिलेशनशिप में सावधानी रखें, क्योंकि इस समय आपको प्यार में धोखा मिलने के संकेत हैं। 11 अगस्त के बाद आपकी रोमांटिक लाइफ में सुधार होने की संभावना है। इस समय आपके पार्टनर का सहयोग आपको प्राप्त होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं उपाय और सलाह की। तो सिंह राशि वालों को इस वर्ष प्रतिदिन सूर्य भगवान को जल अर्पित करना चाहिए तथा साथ ही श्रीयंत्र का पूजन नियमित रूप से करना अति उत्तम रहेगा। जहाँ तक हो सके ऑरेंज या व्हाइट कलर का उपयोग ही करें। अपने भाग्य को बढ़ाने के लिए अपने दाहिने हाथ की रिंग फिंगर में रविवार के दिन प्रातःकाल माणिक धारण करें।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।